गुर्मोने बच्चों बच्चों हिंदी क्लास में आपका स्वागत है बच्चों चलिए कबीर दास जी द्वारा रचित जो पद है दूसरा पद उसको देख लेते हैं आलाकि यह जो पद है बहुत लंबा है तो मैं इसे अलग-अलग भागों में बाट कर बताऊंगे मैं तो देखिए क्या पद है मैं इसकी पांच लाइने पड़ देती हूँ कितेब कुराना कै मुरीद तकबीर बतावें उनमें उह जो ग्याना कबिरदास जी यहां पर इस पद में बच्चों यह जो धर्म में सभी धर्मों में जो वाह आडंबर है भेदभाव है पाक्खंड है उसका बिरोध करते हैं और जैसा आपने उनकी जीवनी में पढ़ा हो कि कबिरदास जी समास में जितनी भी कूरीतियां थी जितनी भी बुराईयां थी उन सब पर वे कठोर प्रहार करते हैं उन सब पर वे बेंग करते हैं उन्हें किसी भी तरह का जो पाकंड है ढोंग है भेदभाव है वो पसंद नहीं था तो वह हिंदू धर्म का हो मुसलिम जहां कहीं भी उन्हें बुराया दीखी हैं उन्हों पर विंग जरूर किया है तो यहां इस पद में जो उनका भाव हैं करने का व्या डमबरु का विरूद करने का यहां इस पद में उनका वही भाव प्रगट हुआ है तो बच्चों इसके शब्दार देख लिजिए देखे मैं आपको बता दू मुरीद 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 का अर्थ है शिश्य क्योंकि मुरीद का अर्थ आपने समझ आते हैं मुरीद मतलब उसका मुरीद हो गया उसका कायल हो गया उस पर मतलब उसक इसे बहुत प्रभावित हो गया तो मुरीद का अर्थ यहां पर है शिष्य और तकबीर जो अलगसे अर्थ आपको समझ में आ रहे हैं अलगसे शब्दा आपको दिख रहे हैं तकबीर तकबीर का अर्थ होता है उपाय, युक्ति, जतन, प्रयास अब देखिए कितेब कितेब क्या है कितेब है वही किताब परियाय है किताब का किताब अर्थात पुस्तक ग्रंथ आप देखिए पखान नहीं पाखन मतलब आप तद्भव सब ले सकते हो पाहन पाहन जिसका अर्थ है पत्थर और असनाना का अर्थ देख लिजिए असनाना ये थोड़ा सा चुकी कवीर पढ़े लिखे नहीं थे इनकी भासा पंचमेल खिजडी थी तो कह सकते हैं ठेठ अधी थी इनकी भासा तो असनाना मतलब इश्णान नहाना अब देखिए इसका भावार्थ देख लिजिए आप कवीर दास जिसमें क्या कहते हैं कि संतो देखत जग बौराना हे साधकों हे संतो मतलब हे सजनों देखो ये सारा संसार बौरागय आर्थात पागल हो गया है बौराना का अर्थ पागल हो जाना है जग मतलब आप जानते होगे जग पर्याबाची है संसार का तो कभीरदास जी कह रहे हैं संतो देखत जग बहुराना है साधूं है सजनों देखो यह सारा संसार पागल हो गया है और साच कहो तो मारन धावे जूट जूटे जग पतियाना पतियाना मतलब विश्वास करना भरोसा करना आगे कह रहे हैं कि अगर इनसे सच्ची बात कही जाए उनके सामने सही बात कहो उन्हें सही बात बताओ समझाओ सत्य का ग्यान कराना चाहो तो वे मारने दोड़ते हैं मतलब ये बिश्वास नहीं करते क्रोधित हो जाते हैं सच्ची बात बताने पर सही बात बताने पर वे भड़क जाते हैं और जूठे जगबतियाना और जूठी बातों पर बिश्वास करते हैं तो वास्तों में ये जो संसार के प्राड़ी हैं संसार के मनुस्य हैं वे पागल हो गए हैं क्योंकि जब इनसे इन्हें सच्ची बात बताई जाए इन्हें सच्च का ज्यान कराया जाए तो ये क्रोधित हो जाते हैं भड़क जाते हैं मारने दोड़ते हैं और जूठे जगब मानते हैं आगे कह रहें कबिर्दास जी नेमी देखा धर्मी देखा नेमी मतलब जो नियम पुर्वक मतलब धर्म का नियम पुर्वक पालन करें नियम पुर्वक मतलब जो आज हम काम कर रहे हैं उसको हम रोज करें प्रतिदिन करें मतलब यह नहीं कि आज कर लिया मैंने पू ये जो है नियम में नहीं आएगा नेमी मतलब कठोरता पुर्वक जो पूजापाट धर्म करम का कठोरता पुर्वक पालन करता हो नियमों से चलता हो अपने नियम को कभी तोड़ता नहीं हो वह नेमी है कभी तास जी कहते हैं कि नेमी देखा धर्मी देखा प्रात करें असनाना कभी तास जी कहते हैं कि मैंने नियम धर्म को अपनी दिन चर्या बनाने वाले नेमी धर्मी मतलब नियम धर्म को अपनी दिन चर्या बनाने वाले और उसका कठोरता से पालन करने वाले बहुत से सन्यासीयों को, साधूंगों ग्रिहस्तों को देखा है जिन्होंने नियम धर्म को अपनी दिन्चर्या का हिस्सा बनाया है और उसका कठोरता पुर्वक पालन करते हैं और इसी क्रम में वे परात करे सनाना वे पराता जल्दी उठ जाते हैं और जल्दी उठकर अपने शरीर को शुद्ध करने के लिए इसनान भी करते हैं मतलब नहाद होकर अपने शरीर को शुद्ध करते हैं वे अपने दैनिक्रिया से निब्रित होकर इसनानादी करके अपने शरीर को सुद्ध करते हैं उसके बाद वे पूजा पाठ करते हैं तो मैंने अपने जीवन में ऐसे बहुत से नियम धर्म को पालन करने वाले सन्यासियों को देखा है लेकिन आगे कह रहे हैं कभिडास जी आतम मारी पखा नहीं पूजें उनमें कछु नहीं ग्याना किन्त वे अग्यानता बस अपनी आतमा को मार देते हैं अपनी आतमा को मार देते हैं उस मतलब अपनी मन की अपनी आतमा की फुकार नहीं सुनते कहने का भाव ये है कभिरदास जी के कि वे अपनी आत्मा में बसे इस स्वर को छोड़ देते हैं वे अपनी आत्मा में बसे इस स्वर को नहीं पहचानते अपने अंदर ब्याप्त इस स्वर को न देख कर न पहचान कर उनका परित्या करके पखाने पूजे वे पत्थरों को पूजते हैं उनमें कछु नहीं ग्याना और वास्ताव में वे एक ग्यानी है उनमें कोई ग्यान नहीं है उनका जो ग्यान है वो थोथा है मिथ्या है सतही है मतलब उन्हें अलप ग्यान है वे अपने आपको ग्यानी समझते हैं लेकिन उनमें कोई ग्यान न नहीं है वो जो भी उनको ग्यान है वो आधा धूरा है और निशार है थोथा है सतही है उस ग्यान का कोई मतलब नहीं वास्तों में ऐसे ग्यानियों को कबीर दाशी अग्यानियों की स्रेडी में ही रखते हैं जो अपने अंतरात्मा में बसे इस वर के आंस को न पहचान करके उसको कश्ट दे करके पत्थरों को पूजते हैं मतलब पत्थरों को पूजने का मतलब वाह आडंबर में विस्वास करते हैं वास्तों में वे अपने आपको ग्यानी समझते हैं परंत वे ग्यानी नहीं है उनका ग्यान सतही है बेर्थ है निरर्थक है देखे बच्चों कबीरदास जी जो है मूर्ति पूजा के बहुत बड़े पिरोधी थे वे इसलिए वे निर्गुड इस्वर के उपासक थे उनके जो इस्वर थे वे वो निर्गुण निराकार परम्रम की उपासना करते थे मूर्ति पूजा के वे बहुत बड़े बिरोधी थे तो यहाँ पर उनका विरोध भाव है प्रगट हुआ है कि जो अपने आत्मा में बसे हुए इस्वर को नहीं पहचान रहे हैं और मुर्त पूजा कर रहे हैं वास्तों में यह जो पूजा पार्ट जो मतलब यह जो कार है वास्तों में आडमबर के अलामा कुछ नहीं है क्योंकि यहां से हमारी भक्ती नहीं दिखती है एक तरह से कह सकते हैं कि हमारे कर्म यहां पर दिखते हैं कि हमें कार्म कर रहे हैं लेकिन हमारे अंदर में भगवान के प्रति प्रेम है कि नहीं भगवान के प्रति स्रद्धा सची भक्ती है इसका कोई प्रमाड नहीं है क्यों माला चड़ा देना जल मूर्ती में गिरा देना और जो है अगर बत्ती जला देना दिया जला देना और मन हमारा कहीं और लगा हुआ है मन तो हमारा वहां पर लगा ही नहीं है हम मन में कुछ और सोच रहे हैं किसी का बुरा सोच रहे हैं या मन हमारा कहीं भी भटक रहा है और ह इसमें कोई ग्यान नहीं है इसमें कोई बड़ी बात